Hello friends, welcome to Indian Study. Indian Study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि यूपी पुलिस कांस्टेबल का एग्जाम अठारह फरवरी को है, तो ऐसे में हम डेली बेसिस पे आपको जीके और हिंदी के प्रैक्टिस सेट प्रोवाइड करवा रहे हैं। वीडियो के लाइक का टारगेट है मात्र डेढ़ सौ लाइक, तो प्लीज़ दोस्तों मेरी आपसे गुजारिश है कि वीडियो में कुछ भी नया सीखने को मिले तो डेढ़ सौ लाइक जरूर से पहुंचाइएगा, ठीक है ना। नेक्स्ट को पहला क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने कि मुगल काल में पुलिस बल के मुखिया को क्या कहा जाता था। बढ़िया क्वेश्चन है, जल्दी से बताइए। तो दोस्तों अगर हम बात करें कि मुगल काल में पुलिस बल का जो मुखिया होता था उसको हम क्या कहते थे? उसको हम कोतवाल कहते थे। क्या कहते थे? कोतवाल, यानी कि चौथा ऑप्शन करेक्ट। भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? बढ़िया क्वेश्चन से आसानी से आप बता सकते हो। भारत के प्रथम गृह मंत्री की बात हो रही है, तो भारत के प्रथम गृह मंत्री कौन थे? तो सही आंसर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है, पहला ऑप्शन करेक्ट। बाबू जगजीवन राम जो थे वो प्रथम श्रम मंत्री थे भारत के, और मोरारजी देसाई भारत के प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री थे, और गोविंद बल्लभ पंत जो थे वो उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे, ठीक है। तो सभी कुछ बता दिया मैंने। रामायण में मांडवी किसकी पत्नी थी? जल्दी से बताइए। रामायण में मांडवी जो थी वो किसकी पत्नी थी? तो सही आंसर हो जाएगा आपका भरत की, पहला ऑप्शन करेक्ट। और नेक्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं
दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं यूपी कांस्टेबल की बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु प्रकाशन की है। आप सभी लोग जानते हैं कि पुलिस कांस्टेबल के पदों पर साठ हजार से ज़्यादा पदों पर वैकेंसी निकली हुई है। आपको एक ऐसी बुक की आवश्यकता होगी जिसमें आप पूरा सिलेबस के अकॉर्डिंग तैयारी कर पाएँ और ये भी पता कर पाएँ कि लास्ट ईयर में किस तरह के क्वेश्चंस पूछे गए हैं, और इन्हीं सारी क्वेश्चंस को ध्यान में रखते हुए ये स्टडी बुक जो है वो तैयार की गई है, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होगी। बिल्कुल सारा कुछ इसमें जो है वो बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग, जैसा कि आपका सिलेबस है पूरा सिलेबस यहाँ पर बता दिया गया है पहले ही, और उसी के अकॉर्डिंग जो है वो इसी बुक को तैयार किया हुआ है। अगर आप विषय सूची में जाकर के देखोगे तो सारा कुछ आपको यहाँ पर दिया हुआ है, ताकि आप आराम से अपनी प्रिपरेशन जो है वो कर पाएं। चाहे आप जीके की बात कर लीजिए, चाहे मैथ की, चाहे रीजनिंग की, चाहे हिंदी की बात कर लीजिए। और इसके साथ साथ जैसे आप मैथ का कोई भी क्वेश्चन देखोगे तो उसका पूरा सॉल्यूशन आपको इस बुक में देखने को मिलेगा, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी आ, अच्छी बुक साबित होगी आपकी प्रिपरेशन के लिए, ठीक है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दूंगा, आप वहां से जाकर के खरीद सकते हैं, और आप नज़दीकी बुक स्टोर पे जाकर पे जाकर के भी जो है वो इस बुक को परचेज कर सकते हैं, जो कि आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी होगी।
और जब आपको लगे कि आपकी स्टडी बुक से तैयारी प्रिपरेशन अच्छे से हो चुकी है तो आप यूपी पुलिस कांस्टेबल की इनकी प्रैक्टिस सेट की भी बुक आती है, जिसमें आठ सॉल्व पेपर दिए हुए हैं और दस प्रैक्टिस सेट दिए हैं, जिससे आप अच्छी तैयारी जो है वो और बेहतर तरीके से आप अपनी कर सकते हैं। तो हर तरीके से चक्षु प्रकाशन आपका साथ दे रहा है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप जरूर से जाके परचेज कीजिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने कि प्राचीनतम वेद कौन सा है? आसानी से आप लोग बता सकते हो, सिंपल सा क्वेश्चन है। तो प्राचीनतम वेद की अगर हम बात करें तो सबसे पुराना वेद कौन सा है? ऋग्वेद है, है ना। वेदों की संख्या चार होती है। और तरला दलाल किस रूप में प्रसिद्ध है? तरला दलाल, तो तरला दलाल जो है ये भारत की एक प्रख्यात भोजन लेखिका व रसोइया थी, ठीक है। इन्होंने खाना पकाने की कई कार्यक्रम जैसे Tarla Dalal Show, cook it up with Tarla Dalal की मेजबानी की, है ना। तो ये पाक कला विशेषज्ञ हैं, यानी कि पहला ऑप्शन करेक्ट। इकतीस अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को किस दिवस के अवसर पर भाषा संगम पहल, भाषा संगम मोबाइल ऐप और एक भारत श्रेष्ठ भारत प्रश्नोत्तरी ऐप का शुभारंभ किया? तो इकतीस अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाया जाता है अगर आपको पता है तो ये क्वेश्चन बिल्कुल सिंपल है। तो प्रत्येक वर्ष हम इकतीस अक्टूबर को राष्ट्रीय एकता दिवस के रूप में मनाते हैं, तो बस चौथा ऑप्शन करेक्ट। भारत का संविधान लिखा गया था, तो आप सभी लोग को अगर पता हो तो भारत के संविधान को निर्माण करने पे दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन लगी, है ना। तो दो वर्ष से अधिक किंतु तीन वर्ष से कम समय लगा, तो बस पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। भारतीय संविधान में भारतीय संविधान में कितने मूल कर्तव्य दिए गए हैं? तो भारतीय मूल भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी है? तो आपका सही आंसर हो जाएगा ग्यारह। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत उन्नीस सौ छिहत्तर में भाग का और अनुच्छेद इक्यावन का में जोड़े गए। शिपकिला दर्रा हिमालय की किस घाटी में स्थित है? जल्दी से बताएं। शिपकिला दर्रा जो है वो हिमालय की किस घाटी में स्थित है? तो ये सतलज घाटी में स्थित है। चौथा ऑप्शन करेक्ट। त्रिपुरा को कब भारत के पूर्ण राज्य का दर्जा मिला? बताइए सर। तो पूर्ण राज्य का दर्जा त्रिपुरा को कब मिला? उन्नीस सौ बहत्तर में, है ना। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। लखनऊ में फिल इन the blanks क्षेत्रीय क्षेत्रीय केंद्र प्रिंट मेकिंग, मूर्तिकला या मिट्टी के बर्तन और चित्रकला के विषयों में कलाकार को कार्य सुविधाएं प्रदान करने के लिए स्थापित किया जा किया गया है। ललित कला अकादमी। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। भारतीय राष्ट्रवाद के पहले या प्रारंभिक चरण को फिल इन the blanks चरण भी कहा जाता है। तो भारतीय राष्ट्रवाद के पहले या प्रारंभिक चरण को मध्यम चरण भी कहा जाता है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। महात्मा गांधी ने सत्याग्रह सभा की स्थापना फिल इन the blanks में की थी, कब की थी?
फरवरी उन्नीस सौ उन्नीस में की थी। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल correct. Fill in the blanks, Bharat में राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन शुरू करने वाले भारतीय नेता कौन थे? तो राजनीतिक सुधारों के लिए आंदोलन शुरू करने वाले भारतीय नेता थे राजा राममोहन राय। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। भारतीय रिजर्व बैंक ने पेटीएम पेमेंट्स बैंक लिमिटेड पर कितने करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया? तो ये एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया था। पहला ऑप्शन करेक्ट। अट्ठाईस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस सौ सॉरी अट्ठाईस दिसंबर अठारह सौ पचासी को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना गोकुल दास तेजपाल संस्कृत स्कूल के परिसर में कहाँ पर हुई थी, ये आपसे पूछा है। तो गोकुल दास तेजपाल संस्कृत स्कूल कहाँ पर स्थित है? बम्बई में, यानी कि मुंबई में, तो वहीं पर हुई थी। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। राष्ट्रीय अनुसंधान विकास निगम के नवनियुक्त अध्यक्ष कौन है? तो कौन है? अमित रस्तोगी। तीसरा option correct. Next question, Vijayanagar राज्य किस नदी के किनारे स्थित था? जल्दी से बताएं। तो किस नदी के किनारे स्थित था विजयनगर राज्य? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका option number C, Tungabhadra. Next question, Bal Vihar प्रणाली के संस्थापक कौन थे? बाल विहार का मतलब है आपका किंडरगार्टन प्रणाली के संस्थापक कौन थे? तो सही आंसर हो जाएगा आपका फ्रॉबेल, जो कि जर्मनी के थे। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। एक सामान्य त्रुटि का पता लगाने की कोड सी आर सी का फुल फॉर्म क्या है? सी आर सी का फुल फॉर्म क्या है? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो सी आर सी का फुल फॉर्म हो जाएगा आपका साइक्लिकल रिडंडेंसी कोड, यानी कि इस क्वेश्चन का चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। टेस्ट क्रिकेट में तेरह शतक लगाने वाले प्रथम भारतीय क्रिकेटर कौन थे? जल्दी से बताइए। तो कौन थे? सही आंसर हो जाएगा आपका वीरेंद्र सहवाग। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। भारत के राष्ट्रीय सर्वेक्षण और मानचित्रण संगठन को विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के तहत कब स्थापित किया गया था? तो कब स्थापित किया गया था? सत्रह सौ सड़सठ में। तीसरा option correct. Survey map पैंतालीस डी सेवन के अंतर्गत कौन कौन से राज्य हैं? तो कौन कौन से राज्य हैं? गुजरात और राजस्थान। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। उत्तर प्रदेश राज्य में टेहरी बांध परियोजना किस देश के सहयोग से पूरी की जाएगी? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जीके के, जो कि आपकी आगामी परीक्षा यूपी पुलिस कांस्टेबल के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। बाकी फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद, जय भारत।